स्वागत है सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर S K S competitive coaching for all. सभी के लिए मैं आज एक बड़ा ही अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ, जो वैसे ही डिस्कस करूँगा। शिक्षण विधि और आदर्श शिक्षण विधि के गुण क्या हैं। शिक्षण विधि साधारणतः शब्दों में अगर हम देखें तो शिक्षण विधि से अभिप्राय शिक्षक द्वारा प्रयोग किए जाने वाला वह ढंग है जिसके द्वारा वह अपने उपविषय को विद्यार्थियों के सामने बड़े अच्छे ढंग से, बड़े अच्छे तरीके से पहुंचाता है। इसके लिए कोई निश्चित प्रक्रिया नहीं, बल्कि समय और स्थिति के अनुसार अध्यापक अपने टॉपिक को क्लासरूम के अंदर कोई विधि अपनाकर प्रेजेंट करता है, वो शिक्षण विधि कहलाती है। अगर मैं एक डेफिनेशन आपको बता दूं, शिक्षण विधि शिक्षक द्वारा संचालित वह क्रिया है जिसके द्वारा विद्यार्थी ज्ञान प्राप्त करते हैं। मतलब मेन उद्देश्य क्या है टीचिंग का? बच्चों को, विद्यार्थियों को ज्ञान उपलब्ध कराना, और वो मेथड कोई सा भी हो सकता है। अब आदर्श शिक्षण विधि के गुण क्या होते हैं, हमें पता होना चाहिए भाई एक आदर्श शिक्षण विधि उसके गुण क्या होते हैं। पहला पॉइंट अगर मैं देखूं तो विषय वस्तु में रुचि। जो पाठ्यक्रम होता है, जो विषय वस्तु होती है, जो टॉपिक होता है, जो क्लासरूम के अंदर बच्चों के सामने एक अध्यापक को प्रेजेंट करना होता है, उस शिक्षण विधि में विषय वस्तु को रुचिकर बनाने में सहायक होती है। दूसरा पॉइंट आ जाता है कार्य शक्ति विकसित करना। एक अध्यापक की कार्य शक्ति को विकसित करना शिक्षण विधि का कार्य है। अब मान लो कोई बच्चा किसी टॉपिक पे अड़ रहा है, वो उस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझ पाने में असक्षम है, तो अध्यापक क्या करेगा, उसके लिए अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करता है। जैसे मान लो अध्यापक उसके लिए प्रोजेक्ट विधि का यूज कर लेता है, अध्यापक उसके लिए प्लेवे मेथड का यूज कर लेता है, अध्यापक उसके लिए लर्निंग बाय डूइंग का यूज कर लेता है, और भी बहुत सारी क्रियाएं हैं, बहुत सारी विधियां हैं। डायरेक्ट मेथड हो गया, मान लो अगर बच्चा मान लो इंग्लिश के अंदर प्रॉब्लम में है कहीं पे, तो ट्रांसलेशन मेथड यूज कर लिया, मान लो बाइलिंगुअल मेथड यूज कर लिया। तो बहुत सारे मेथड्स हैं जो क्लासरूम के अंदर एक अध्यापक बच्चों के लिए लेके आता है, ताकि उसका जो टॉपिक है वो अच्छे तरीके से बच्चों को समझ में आए। उसके बाद आत्म अध्ययन का परीक्षण, मतलब जो आदर्श शिक्षण विधि होती है उसके अंदर आत्म परीक्षण को प्रोत्साहित करता है ये। इसलिए शिक्षण विधि की महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि विद्यार्थियों को आत्म अध्ययन के लिए प्रेरित करें, आत्म अध्ययन के लिए प्रेरित करें, यानी आप बोल सकते हो सेल्फ स्टडी। उसके बाद योग्यता का विकास। एक अच्छी शिक्षण विधि वो होती है जो बच्चों के अंदर योग्यता का विकास करती है, बच्चों की जो एबिलिटी है उसको निखारने का प्रयास करती है। उसके बाद हम पॉइंट बोल देते हैं विषय वस्तु की कठिनाई को स्पष्ट करना। कोई टॉपिक है, साइंस का है मान लो, मैथमेटिक्स का है, कहीं पे बच्चे को कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो जो शिक्षण विधि होती है उस शिक्षण विधि का काम क्या होता है, जहाँ पे कठिनाई आई उसको क्लियर करना। समझ में आ रहा है ना, उसको क्लियर करना। उसके बाद अध्ययन की कला विकसित करना। एक अच्छी शिक्षण विधि का ये होता है कि अध्ययन, to develop the art of study, अध्ययन की कला विकसित करना। शिक्षण विधि विद्यार्थियों में अध्ययन की कला को विकसित करने के योग्य होनी चाहिए। उसके बाद आ जाता है व्यवहारिक ज्ञान के अवसर। शिक्षण विधि के अंदर अब देखो, मान लो पढ़ा लिखा व्यक्ति है और समाज के अंदर अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पा रहा है, पढ़ा लिखा व्यक्ति है समाज के अंदर अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि वो पढ़ लिख कर भी उसके अंदर जो एजुकेशन, जो शिक्षा उसके अंदर आनी चाहिए थी वो कहीं ना कहीं नहीं आई। तो इसीलिए उसको हम क्या बोल देते हैं, बहुत जगह आपने सुना भी होगा, भाई इसने तो पढ़ लिख के सारा खो दिया। वो क्यों बोला जाता है? वो इसलिए बोला, बोला जाता है कि पढ़ने के बाद व्यवहार के अंदर परिवर्तन कितना आया। व्यवहार के अंदर अगर परिवर्तन आएगा तो व्यवहारिक ज्ञान के अवसर, ऐसी शिक्षण विधि होनी चाहिए। ठीक है। उसके बाद रचनात्मक अभिव्यक्ति के लिए स्थान। शिक्षण विधि के अंदर ये होना चाहिए कि बच्चे की जो क्रिएटिविटी है उसको वो एक्सप्रेस कर सके शिक्षण विधि के अंदर। उसके बाद समूह संबंधित अनुभव तथा क्रिया। अब जो टीचिंग है ना, ये किसी एक का काम नहीं है, और जो अधिगम है वो भी किसी एक का काम नहीं है। आपने देखा होगा क्लासरूम के अंदर बच्चे बहुत सारे होते हैं, तो क्या कह रहा है कि समूह संबंधित अनुभव शिक्षण विधि के अंदर ऐसा भी होना चाहिए कि बच्चों के समूह बनाकर, बच्चों के ग्रुप बनाकर बच्चों को शिक्षा दी जा सकती है, ऐसी शिक्षण विधि होनी चाहिए। जैसे मान लो अगर मैं आपको बोलूँ भाई प्रोजेक्ट मेथड है, प्लेवे मेथड है, क्या होता है, ग्रुप बना दिए जाते हैं और ग्रुप के अंदर बच्चों को काम करने के लिए बोला जाता है, है ना। तो उसके बाद स्पष्ट चिंतन को विकसित करना, बच्चों के अंदर स्पष्ट चिंतन, to develop the clear thinking, ठीक। और उसके बाद आ जाता है लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी। जो शिक्षण विधि है, शिक्षण विधि के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए। ये नहीं है भाई दूसरी क्लास के लिए भी वही शिक्षण विधि है, पाँचवीं क्लास के लिए भी वही शिक्षण विधि है, आप उससे बड़ी और क्लास में चले जाओ उसके लिए भी वही शिक्षण विधि है। शिक्षण विधि के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, according to time, according to class उसको चेंज किया जा सकता है, चेंज किया जा सके, ऐसी शिक्षण विधि होनी चाहिए। उसके बाद है नागरिकता का विकास। मैंने आपको एक पॉइंट अभी बताया था भाई, शिक्षा क्या जो व्यक्ति के व्यवहार के अंदर परिवर्तन कर दे, शिक्षा जो व्यक्ति के व्यवहार के अंदर परिवर्तन कर दे। और स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर बच्चे ने शिक्षा ग्रहण करके जाना कहाँ है? समाज के अंदर। तो समाज के अंदर वो अपने आप को एडजस्ट कर सके, नागरिकता का गुण उसके अंदर आ सके, ऐसी शिक्षण विधि होनी चाहिए। तो ये एक आदर्श शिक्षण विधि के गुण हैं जो हमें हमारे अंदर, हमारे विद्यार्थियों के अंदर b.ed और स्पेशल d.ed के लिए उनके अंदर ये होना चाहिए। जो टीचिंग की फील्ड में जाना चाहता है, टीचिंग फील्ड ऐसी फील्ड है, ये आसान नहीं होती, शिक्षण कोई आसान नहीं होता। हर समय हर पल आपके सर के ऊपर एक जिम्मेवारी होती है। जो आपकी क्लास के अंदर बच्चे बैठते होते हैं उन बच्चों की जिम्मेवारी आपके ऊपर होती है। उन बच्चों को समाज के अंदर आपने कैसा निखारना है, कैसा लेके जाना है, वो जिम्मेवारी होती है। हम सभी b.ed और d.ed के बच्चे ये ट्रेनिंग ले रहे हैं और स्कूल के अंदर जब हम पढ़ाएंगे हमारे सामने पैंतीस चालीस बच्चे का ग्रुप बैठा होता है एक क्लास में, और उन बच्चों की जिम्मेवारी हमारे अध्यापकों के ऊपर होती है, हमारे ऊपर होती है। उन बच्चों को हम कैसा कराएं, कैसे पढ़ाएं, कैसे उसको आगे लेके जाएं, कैसे समाज के अंदर एक जिम्मेवार नागरिक बनाएं। और ये तब होता है जब वो लगन आपके अंदर होती है। अगर आपके अंदर लगन है तो ऑटोमेटिक वो आपके सामने जो बच्चे बैठे होते हैं उनके अंदर चली जाती है, क्योंकि वो आप लोगों को ऑब्जर्व करते हैं, आप लोगों को वो देखते हैं, आप लोग कैसा पढ़ा रहे हो, और जैसा आप पढ़ाओगे वैसा उन बच्चों के जीवन को आप आगे लेके जाने वाले हो। तो इसीलिए मैं बार बार यही बात कहता हूँ कि जो अध्यापक है, अध्यापक का जो जीवन है वो जीवन बड़ा ही अच्छा भी होता है और तलवार की धार पे चलने वाला होता है। हर पल हर बच्चे की जिम्मेवारी। पेरेंट्स तो ये बोल देते हैं कि हमारा बच्चा स्कूल में एडमिशन करा दिया, अब जिम्मेवारी टीचर्स की है।
तो हमारे ऊपर जब ये जिम्मेवारी आती है तो इस जिम्मेवारी का निर्वहन हमें बड़े अच्छे ढंग से करना चाहिए। मैं आप सभी को एक ही बात कहूँगा, जो भी बच्चे ट्रेनिंग ले रहे हैं, जहाँ भी आप लोगों की ड्यूटी लगे, जहाँ भी आप लोगों को पढ़ाने के लिए मौका मिले, सिर्फ बच्चे के भविष्य को ध्यान में रखते हुए एक बात याद रखना, उन बच्चों का भविष्य आपकी वजह से बिगड़ना नहीं चाहिए। ठीक है? अगर मेरा कहा हुआ आप लोगों को अच्छा लगता है तो मैं ये बार बार इसलिए बोलता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, क्योंकि आने वाले समय के अंदर आप लोगों के लिए मोटिवेशनल वीडियो, इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड वीडियोज़, आपकी प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित वीडियोज़ और आपके सिलेबस से संबंधित तो होएंगी ही होएंगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो साथ में बेल वाला बटन होता है उसको दबा लेना, क्योंकि उसको दबाने से क्या होएगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो आपके यूट्यूब पे अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को पूरा देखा करो, क्योंकि आप लोगों के लिए अगर मेहनत की जाती है तो उसका एक एक पॉइंट आपकी समझ में आए, आप लोग उससे अछूत ना रहो, आपसे वो छूटे ना। तो सभी बच्चे ये ध्यान रखना, हमेशा वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कर देना। Okay, thank you.